हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Sindhu Home Kitchen में आप सबका स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ Tyohar Special Thali की recipe. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं करते हैं, जिसके लिए मैं ली हूँ mix veg sabji. बिल्कुल शादी स्टाइल mix veg sabji बनाऊंगी। सब्जी में गोभी, आलू, बीन्स, बैगन ली हूँ। आप अपने मनपसंद सब्जी ले सकते हैं। और छोले और पनीर। तो पनीर में तेल गर्म हो गया है, उसमें पनीर फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि एक तेल काफ़ी क्वांटिटी में मैं डाली हूँ, क्योंकि सारी सब्जियाँ को मुझे फ्राई करना है। तो पनीर फ्राई करके मैं रख ली हूँ और उसी ऑयल में मैं सारी सब्जियाँ को फ्राई कर लेती हूँ। आप देखे होंगे हलवाई वाले जो भी बनाते हैं mix veg sabji शादी स्टाइल जो फ्राई करके ही बनाते हैं। तो ये बिल्कुल यम्मी और बहुत टेस्टी सब्जी लगती है। एटी परसेंट बिल्कुल ये सब्ज़ी पक जाती है बिल्कुल फ्राई करने में। तो मैं वापस से कढ़ाई चढ़ा दी थी और कढ़ाई कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाली हूँ, सात से आठ प्याज ली हूँ, प्याज को बारीक कट कर ली हूँ। प्याज और टमाटर का प्यूरी एक बार ही मैं सारी सब्जियाँ के लिए बना लूँगी। तो अपने सब्जी के क्वांटिटी के अनुसार प्याज टमाटर ले। तो मैं प्याज टमाटर ठंडा हो गया है, वापस से कढ़ाई चढ़ा के उसमें फ़ौरन डाल दी थी जीरा और मिर्च, तेज़पत्ता और उसमें कुटी हुई अदरक, मिर्ची, लहसुन मैं डाली हूँ, थोड़ी सी उसे भून ली थी और फ्राई किया हुआ सारी सब्जियाँ को उसमें डाल दूँगी। ऊपर से डालूँगी स्वादानुसार नमक। नमक डाल के अच्छे से मैं चला लूँगी और बेसिक मसाले डालूँगी, हल्दी, धनिया पत्ता और धनिया और थोड़ा सा मतलब चाट masala, कश्मीरी मिर्च, जीरा पाउडर। और इसमें चाट masala बहुत बेसिक होता है, आप ये डालेंगे तो बहुत अच्छी सब्ज़ी में टेस्ट आएगी। और किचन किंग masala हो तो आप डाल डाल दीजिएगा और भी सब्ज़ी का स्वाद बढ़ जाता है। तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाली हूँ, पानी डाल के मैं इसे दूसरे गैस पे रख दी हूँ। थोड़ा सा इसे सूखा हुआ बिल्कुल बनाऊँगी तो तीन चार मिनट के लिए इसे पकाऊँगी। तो वापस से कढ़ाई फिर से चढ़ा दी हूँ और इसमें छोले बनाऊँगी। छोले के लिए चार चम्मच घी तेल डाली हूँ। तेल में जीरा और लहसुन, अदरक, मिर्च एक चम्मच डाल के इसे भून ली थी और फिर टमाटर और प्याज का पेस्ट डाल दी थी, उसे भी अच्छी तरह से भून ली हूँ और सारी masala को डाली हूँ। masala बिल्कुल बेसिक है। उसमें ऊपर से मैं दो चम्मच छोले masala डाली हूँ और छोले masala डालकर बॉईल किया हुआ छोले डाल दी हूँ। उसमें स्वादानुसार नमक और ऊपर से गरम masala डालकर गरम masala डाल दी हूँ। थोड़ी सी दो मिनट के लिए इसे ढक दी हूँ और ऊपर से गार्निश के लिए मैं धनिया डालूँगी। छोले बनकर बिल्कुल बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं वापस से कढ़ाई चढ़ा दी हूँ पनीर बनाने के लिए। तो पनीर के लिए जीरा डाली हूँ और उसमें लहसुन, अदरक, मिर्च दरदरा किया हुआ और प्याज और टमाटर का पेस्ट डाल दी हूँ। ऊपर से मसाले डाल रही हूँ, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाली हूँ, हल्दी, पनीर masala. पनीर masala डालकर मैं सारी चीज़ों को मैं भून ली हूँ।
masala भून गया है तो एक चम्मच डाली हूँ कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी भी डालकर अच्छे से भून लिए हैं मसाला को। और अब ग्रेवी आपको कितना रखना है तो अपने अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं उसमें डाली हूँ स्वादानुसार नमक और नमक डालकर ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो गया है तो उसमें डाली हूँ पनीर। और पनीर एक, दो से चार मिनट के लिए इसे ढककर पका देंगे। और जीरा राइस बनाने के लिए आधा घंटा मैं बासमती राइस को मैं भिगो के रखी हूँ। तो ये पनीर बिल्कुल तैयार हो गया है और इसमें ऊपर से गार्निश के लिए मैं डालूँगी धनिया, थोड़ी सी गरम मसाला। paneer ki sabji बनकर तैयार है। जीरा राइस बनाने के लिए कढ़ाई थी कुकर को चढ़ा दी हूँ और इसमें डाली हूँ दो चम्मच घी। और घी में एक चम्मच भर के मैं जीरा डाली हूँ क्योंकि जीरा राइस बना रही हूँ तो जीरा काफ़ी ज़्यादा डा, डाली हूँ मैं। और भिगा हुआ आधा घंटा पहले मैं भिगो के रखी थी चावल को। चावल बिल्कुल छान ली थी पानी से और इसे थोड़ा सा इसे रोस्ट करेंगे घी के साथ। रोस्ट हो गया है तो दो कप चावल था और दो दो गिलास ही पानी डाली हूँ, इसे दो सीटी आने दूँगी। पूड़ी के लिए आटा ली हूँ, बिना मोवन के ही पूड़ी बिल्कुल खास्ता और क्रिप्सी बनेगा, जिसके लिए आप गर्म पानी से आटा गूँथेंगे ना तो बिल्कुल अच्छी पूड़ी क्रिप्सी बनेगा बिना मोवन के ही। तो मैं आटा लगा ली थी और पूड़ियाँ बना ली थी। मेरा Tyohar Special Thali बनकर तैयार हो गया है। तो मेरा वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय।